दोस्तों Study91 के यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों सच बताऊं ना तो इस क्लास का मुझे बहुत इंतजार रहता है और मुझे पता है कि आप सभी को भी इस क्लास का बहुत इंतजार रहता होगा। देखिए आज मैं अपनी चर्चा करने चल रहा हूं दोस्तों सोलंकी वंश के इतिहास के बारे में, जो कि गुजरात में स्थापित था। और एक वंश और यहाँ पर लिखा गया है जिसका नाम है गुहिल राजवंश। बहुत सारे बच्चे ऐसे होंगे जो इतिहास बहुत लंबे समय से पढ़ रहे होंगे, लेकिन कभी उन्होंने गुहिल वंश का नाम सुना क्या? मैं आपसे पूछ रहा हूं, क्या आपने गुहिल वंश का नाम सुना? एक बात याद रखना, अगर आपने नहीं सुना ना तो प्लीज अभी इस वीडियो को पॉज करके भैया हाथ जोड़कर निवेदन है नितिन सर के लिए एक कमेंट कर दीजिए कि हाँ सर हमने गुहिल वंश का इतिहास पढ़ा है या आपने नहीं पढ़ा। एक बात कहना चाहूंगा, आगे चल के यही गुहिल वंश सिसोदिया राजवंश के नाम से जाना जाता है। अब आप कहेंगे हाँ सर हमने पढ़ा है सिसोदिया वंश के बारे में, लेकिन मैं अगर आपसे पूछूं गुहिल वंश के बारे में पढ़ा है क्या, तो आप कहेंगे नहीं। फिर सिसोदिया वंश और गुहिल वंश में क्या अंतर है सर, कोई अंतर है क्या या फिर एक ही नाम है? नहीं भैया, थोड़ा सा अंतर है, वो आज हम अपनी क्लास में चर्चा करेंगे। याद रखिएगा आज हमारी उनतालीसवीं क्लास है, ठीक है। इसके पहले अड़तीस लेक्चर आपको दिए जा चुके हैं Ancient History में। मैंने आपसे पहले भी कहा था कि इस क्लास को ज्वाइन कर लीजिए। लगातार दोस्तों ये सीरीज चलेगी और इसी सीरीज में मैं आपको इतिहास से लेकर के भूगोल तक की पूरी बातें बताऊंगा। संविधान हो, साइंस हो, हर एक विषय की चर्चा होगी एकदम चैप्टर वाइज हर एक टॉपिक पर, ठीक है। आज उनतालीसवीं क्लास है और आज हम क्वेश्चन नंबर एक हजार एक सौ इकतालीस यानी ग्यारह सौ इकतालीस सवाल से लेकर ग्यारह सौ सत्तर तक के सवालों पर दोस्तों हम लोग हल करने चल रहे हैं। यानी आज दोस्तों आपका कलेक्शन कितना हो जाएगा, साढ़े ग्यारह सौ सवाल, वो भी खाली प्राचीन इतिहास में। आप कल्पना करो कितना अच्छा कलेक्शन हो गया आपके पास, कितनी बढ़िया तैयारी हो गई है। अगर आपने नोट्स नहीं बनाया तो एक बार नोट्स बनाने की प्रक्रिया जारी कर दो, क्योंकि मैं इतना मेहनत करके ये कंटेंट ला रहा हूं ना। आप पढ़ना, आज की क्लास पढ़ना, कल की क्लास तो सुपर डुपर हिट थी। अड़तीस अड़तीसवीं क्लास बच्चों अगर आपने नहीं देखा ना तो एक बार देख लीजिए, निवेदन आप सभी से खुश हो जाएंगे, ठीक है। आइए स्टार्ट करते हैं। याद रखिएगा Study91 के प्लेटफॉर्म से कई सारे विषय के लिए फाउंडेशन बैच लॉन्च किए गए। जिनको ये वाली क्लास पढ़ के मजा आ रहा है ना, यूट्यूब वाली क्लास, याद रखिएगा अगर आपको ये पढ़ के मजा आ रहा है तो सोचो ये ट्रेलर चल रहा है भैया, ट्रेलर में इतना मजा आ रहा है तो पिक्चर में कितना मजा आएगा, कितना मजा आएगा, बहुत मजा, सच बता रहा हूं, बहुत मजा आने वाला है। आप ज्वाइन करें दोस्तों इस फाउंडेशन बैच को। जीरो लेवल से लेकर एडवांस लेवल तक की तैयारी इस फाउंडेशन बैच में कराया जा रहा है। ये हमारा हेल्पलाइन नंबर है, कॉल करके संपर्क कर सकते हैं। चलिए सवालों का सिलसिला शुरू होता है। पहले याद रखिएगा आज हमारी उनतालीसवीं क्लास है, ध्यान दीजिएगा उनतालीसवीं क्लास है। ग्यारह सौ इकतालीस से लेकर के ग्यारह सौ सत्तर तक के सवालों को हल करने वाले हैं और आज हम पढ़ने वाले हैं सोलंकी वंश का इतिहास और गुहिल वंश का इतिहास, ठीक है। आइए पहला सवाल दोस्तों लिखा है कि गुजरात के सोलंकी वंश का संस्थापक कौन था। जी हां दोस्तों, गुजरात में जो सोलंकी वंश चल रहा था इसके संस्थापक का नाम क्या था? तो याद रखिएगा गुजरात का बहुत प्रसिद्ध शासक रहा है मूल राज प्रथम। कौन रहा दोस्तों? मूल राज प्रथम। इसी ने दोस्तों गुजरात में सोलंकी वंश की स्थापना किया था। दूसरा सवाल आ जाता है सर इसका टाइम पीरियड क्या था? तो याद रखिएगा नौ सौ इकतालीस ईस्वी से लेकर के नौ सौ इकतालीस ईस्वी से लेकर के नौ सौ ईस्वी तक। जी हाँ दोस्तों, 941 से लेकर के नौ सौ पंचानवे ईस्वी तक दोस्तों ये राजा रहा। अच्छा, इसकी राजधानी कहाँ थी? इसकी राजधानी कहाँ थी? तो याद रखिएगा एक जगह है जिसका नाम है अन्हिलवाड़। क्या नाम है दोस्तों? अन्हिल अन्हिलवाड़। जी हाँ दोस्तों, अन्हिलवाड़ नाम है। इस अन्हिलवाड़ का एक दूसरा नाम है पाटन। कहीं कहीं पे दोस्तों पाटन मिलेगा और कहीं कहीं पे आपको क्या मिलेगा? अन्हिलवाड़ मिलेगा। याद रखेगा ये जो गुजरात के सोलंकी वंश का इतिहास पढ़ रहे हैं ये इन्हीं से संबंधित है और अन्हिलवाड़ में इसकी स्थापना हुआ था। अगर हम बात करें मूल राज प्रथम की तो याद रखेगा ये शैव मतावलंबी था, ठीक है, ये शैव धर्म को मानने वाला था, ठीक है, तो शैव धर्म का अनुयायी था, ये भी आप याद रखेंगे, ठीक है, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट सवाल। चलिए अगला सवाल देखिए जो परीक्षा में पूछा जा सकता है। दे रहा कि सोलंकी वंश के शासक संबंधित थे। भाई सोलंकी वंश के शासक किससे संबंधित हैं? तो मैंने पहले भी आपको पढ़ाया हूं कि दोस्तों यह अग्निकुल से संबंधित है। अग्निकुल में दोस्तों किसके किसके बारे में हम लोगों ने पढ़ा था? मैंने आपको बताया था जो प्रतिहार वंश है, प्रतिहार वंश है ये भी अग्निकुल में आते हैं। जो आपका चौहान वंश है, चौहान वंश है दोस्तों ये भी अग्निकुल में आते हैं। और जो आपके सोलंकी राजवंश के हैं लोग, ठीक है, सोलंकी राजवंश ये भी आते हैं। और जो चौथा बताया था चालुक्य वंश के लोग ये भी आते हैं, ठीक है, तो ये भी आप याद रखेंगे। ये सभी के सभी दोस्तों याद रखिए किस कुल से जन्म इनका हुआ है, कहा जाता है अग्निकुल से इनका जन्म हुआ है, तो ये माना जाता है अग्निवंशीय शासक कहे जाते हैं। अग्निकुल या परीक्षा में अग्निवंशी दे देगा, कुछ भी इस तरह से देगा तो आप समझ जाइएगा अग्निकुल के शासक या अग्निवंशी शासक इन्हें कहा जाता है, यह भी याद रखेंगे, ठीक है। एक सवाल आपके मन में आ सकता है कि सर ऐसा कहां लिखा है, ऐसा कहां लिखा है कि अग्निकुल के शासक थे? तो याद रखेगा अगर हम चर्चा कर रहे हैं सोलंकी राजवंश के बारे में तो याद रखेगा एक राजा थे राजा कुमारपाल। तो राजा कुमारपाल का जो वडनगर अभिलेख था, वडनगर याद रखें गुजरात में जगह पड़ता वडनगर, उसी अभिलेख से दोस्तों पता चलता है वडनगर को उस समय वाडनगर भी कहते थे। तो याद रखेगा यहां क्या लिख दूं मैं, याद रखेगा राजा कुमारपाल, राजा कुमारपाल के के वाडनगर अभिलेख से, वाडनगर लेख से दोस्तों इस बात का पता चलता है कि, कि ये किस कुल के बिलोंग करते थे, ये किस किस कुल से संबंध रखते थे, तो अग्निकुल से रखते थे और इन्हें अग्निवंशीय राजा कहा जाता था, ठीक है। दो सवाल हो गए आपके लिए। चलो तीसरा इंपॉर्टेंट सवाल पढ़ लो। लिख रहा है सोलंकी वंश की जानकारी के ऐतिहासिक स्रोत कहाँ है, ठीक है, स्रोत क्या क्या है दोस्तों। आजकल जब जब मैं इतिहास आपको पढ़ा रहा हूं, किसी वंश की चर्चा कर रहा हूं, तो मैं सबसे पहले आपको ऐतिहासिक स्रोत और उसके साहित्यिक स्रोत के बारे में जरूर बताता हूं। आपको पता होना चाहिए, कोई भी सवाल जो मैं पढ़ा रहा हूं अगर किसी बच्चे ने पूछ दिया कि बताइए ऐसा कहां लिखा है, ठीक है, तो मैं पहले ही आपको बता दे रहा हूं कि भैया आप समझ जाओ इसके ऐतिहासिक स्रोत जो दे रहा हूं उसी ऐतिहासिक स्रोत में दोस्तों किसके बारे में बताया गया है, याद रखेगा इस सोलंकी राजवंश के बारे में बताया गया है। उस ऐतिहासिक स्रोत में याद रखेंगे जो पहला स्रोत है वो कौन सा है, तो याद रखेगा ये कुमारपाल का वडनगर अभिलेख, ठीक है, कुमार, कुमार पाल का, का वाडनगर, वाडनगर लेख, ये आपका क्या हो गया, ये पहला प्रमाण हो गया। इसी तरह से दोस्तों ये वाडनगर लेख ये एक प्रमाण हो गया, और इसी का दोस्तों एक और लेख था, कुमारपाल के दो अब लेख आए हैं, एक वाडनगर का आया, एक चित्तौड़ का आया, ठीक है, तो दोनों याद रखेगा, ठीक है, एक चित्तौड़ का भी है, मतलब इसको मिला के कहीं पढ़ लीजिए, ठीक है। दूसरा दोस्तों एक प्रसिद्ध शासक हुआ है जयसिंह सिद्धराज, क्या नाम है दोस्तों, जयसिंह, जयसिंह सिद्धराज, ठीक है, ये बहुत प्रतापी शासक हुआ है जयसिंह सिद्धराज। और याद रखेगा इसका उज्जैन का जो लेख है, ठीक है, उज्जैन का जो अभिलेख है वो भी ऐतिहासिक जानकारी देता है किस वंश के बारे में, सोलंकी राजवंश के बारे में। जयसिंह कहां से बिलोंग करते हैं दोस्तों, तो जयसिंह का जो उज्जैन का लेख है और जयसिंह का एक उदयपुर का भी लेख है, ठीक है, तो यहां दोनों लिख दीजिए, ना हो तो उज्जै इसको अलग कर लीजिए, ठीक है, उदयपुर, ठीक है, उदयपुर, उदयपुर का लेख, ठीक है, तो इसको याद रखेगा। ये सोलंकी राजवंश के दोस्तों सबसे महान, सबसे शक्तिशाली, सबसे प्रतापी शासक कहे जाते हैं जयसिंह सिद्धराज। इनके दो अभिलेख मिले हैं, एक उज्जैन में मिला है, एक उदयपुर में मिला है। यही अभिलेखी साक्ष्य है जो बताता है सोलंकी राजवंश के इतिहास के बारे में, ठीक है, तो आप इसको याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखिए। जिस तरह से ऐतिहासिक साक्ष्य पूछ दिया उसी तरह से परीक्षा में साहित्यिक साक्ष्य भी पूछ सकता है कि सोलंकी राजवंश से संबंधित साहित्यिक साक्ष्य कौन कौन से हैं जिसमें सोलंकी राजवंश के बारे में बताया गया, ठीक है। तो कुछ ऐसे ग्रंथों के नाम दोस्तों आपको बताना पड़ेंगे, जैसे पीछे भी दोस्तों जो मैंने क्लास आपको दिया था उसमें भी मैंने आपको बताया था मेरुतुंग, मेरुतुंग का प्रबंध चिंतामणि बताया था ना आपको, मेरुतुंग का प्रबंध चिंतामणि याद रखिएगा एक ऐसा ग्रंथ है जिसमें कई आ, ऐसी शासकों के बारे में बताया गया, कई ऐसे राजवंशों के बारे में बताया गया जिसके बारे में हम लोगों को जल्दी देखने को नहीं मिलता। जैसे आ, कल की क्लास में दोस्तों मैंने आपको बताया था गहड़वाल वंश के बारे में, जिनकी राजधानी वाराणसी हुआ करती थी, एक दूसरी राजधानी कन्नौज भी थी, ठीक है। इसी तरह से हम लोगों ने पढ़ा था किसके बारे में दोस्तों, आ, हमने पढ़ा था जिन राजाओं ने खजुराहो की स्थापना किया था, राजा धंग के बारे में, राजा गंड के बारे में, ऐसे शासकों के बारे में पढ़ा, चंदेल वंशी शासक, ठीक है, चंदेल उन्हें कहा जाता है, तो उनके बारे में भी प्रमाण कौन देता है, ये मेरुतुंग का प्रबंध चिंतामणि। और आज की क्लास में हम पढ़ रहे हैं सोलंकी वंश, तो इसका भी प्रमाण दोस्तों यहां से मिल रहा है, ठीक है। इसके अलावा एक राजा है दोस्तों सोलंकी वंश का ही, सोमेश्वर नाम है, क्या नाम है, सोमेश्वर। देखिए हर एक राजवंश में कई सारे राजा हुए हैं और उन्होंने कई सारे लेख अभिलेख ग्रंथ जारी किए हैं। तो एक रचना है कीर्ति कौमुदी, वो किसकी रचना, वो सोमेश्वर की रचना है कीर्ति कौमुदी, ठीक है। सोमेश्वर, सोमेश्वर, सोमेश्वर की रचना, रचना नाम क्या दोस्तों, कीर्ति, कीर्ति कौमुदी, कीर्ति कौमुदी। दोस्तों यह भी एक तरह का क्या है, यह एक तरह का साहित्यिक साक्ष्य है। कौन कौन सा हो गया, एक प्रबंध चिंतामणि हो गया, एक ये हो गया, ठीक है। इसी तरह से एक दरबारी जैन विद्वान थे जिनका नाम था हेमचंद्र सूरी। क्या नाम था? हेमचंद्र सूरी, नाम भी सुना होगा, हेमचंद्र, हेमचंद्र सूरी। इन्होंने लिखा दोस्तों, क्या लिखा? इन्होंने लिखा कुमार पाल चरित। क्या लिखा? कुमार पाल चरित, कुमार पाल चरित, ठीक है, कुमार पाल चरित है या रामपाल चरित है, ठीक है, एक बार चेक कर लीजिएगा, ठीक है, कुमार पाल चरित ही है, ठीक है। तो ये भी दोस्तों एक क्या है, यह भी एक प्रमाण है, साहित्यिक स्रोत है जिससे हमें सोलंकी राजवंश के बारे में इतिहास पता चलता है। यहां तक तो बेसिक बातें हो गई। अब मैं आपको लेकर चलता हूं इतिहास के उन पन्नों पर जिनके बारे में किताबों में भी जगह नहीं है। जी हाँ, लेकिन हमारी क्लास में तो ऐसे सभी शासकों के बारे में बताने का प्रयास कर रहा हूं और फाउंडेशन बैच में दोस्तों मैं हर एक पन्ने उजागर करूंगा, चाहे आपकी किताब में दिया हो या न दिया हो, ठीक है। इसीलिए बार बार कहता हूं कि आप आइए फाउंडेशन बैच में आइए, आपको खूब मजा आएगा। यहां से शुरुआत होती है सवालों की और देखिएगा बहुत ध्यान से जवाब देना है। पहला सवाल लिख रहा है, किसके शासनकाल में महमूद गजनवी। सर ये तो नरक करके रखा है, पिछले तीन चार राजवंश में लगातार इसी के बारे में पढ़ते चले आ रहे हैं। अरे जो पढ़ा सो पढ़ा। महमूद गजनवी ने अगर किसी शासक के समक्ष अपने घुटने टेके थे स्वयं, उसकी सेना को छोड़िए, उसकी सेना को छोड़िए, अगर महमूद गजनवी ने किसी के सामने घुटने टेके थे तो शासक कौन था? वह गुजरात के कौन थे? सोलंकी राजवंश के भीम प्रथम थे। कौन थे दोस्तों? याद रखेगा भीम प्रथम। क्या राजा का नाम है दोस्तों? याद रखेगा भीम प्रथम के सामने महमूद गजनवी की सेना ने घुटने टेक दिए थे, जिसने सोमनाथ मंदिर पर दोस्तों आक्रमण किया था, ठीक है, वो याद रखेगा। अच्छा, इनका टाइम पीरियड क्या था दोस्तों? इनका टाइम पीरियड वैसे तो किताबों में दिया है कि 1022 ईस्वी से, बट गजनवी का आक्रमण दोस्तों आप सोमनाथ की बात करेंगे तो 1027 के आसपास हुआ है, तो उसी से जोड़ लीजिए 1022 से लेकर के एक हजार चौसठ ईस्वी तक दोस्तों इनका शासन चला भीम प्रथम का, जिन्होंने किसको घुटने टेकवा दिए? महमूद गजनवी को दोस्तों घुटने टेकवा दिए थे, याद रखिएगा, ठीक है। अच्छा, ये भीम प्रथम की अगर बात आई गई है तो मैं बताना चाहूंगा दोस्तों भीम प्रथम की बात कहां से आ गई। देखिए, अगर मैं इस, वन, इस सोलंकी वंश के संस्थापक की बात करूं कि सोलंकी वंश के संस्थापक कौन थे, तो पीछे हमने पढ़ा दोस्तों मूलराज। कौन थे? मूल राज थे। और मूल राज के ठीक बाद दोस्तों हम लोग कहानी किसकी शुरू कर लिए, हम लोग आ गए कहां पर, सब कुछ छोड़ करके सीधे आ गए किसके बारे में, भीम प्रथम के बारे में। तो ऐसा नहीं कि डायरेक्ट भीम प्रथम थे, याद रखेगा। इसके बाद मूल राज के बाद दोस्तों उनका पुत्र चामुंड, चामुंड राज दोस्तों राजा बना था। और चामुंड राज के दो पुत्र थे। चामुंड राज के कितने पुत्र थे? दो पुत्र थे। एक का नाम था बल्लभ राज, एक का नाम था दुर्लभ राज, ठीक है, बल्लभ, बल्लभ राज, और एक का नाम क्या था दोस्तों? दुर्लभ राज, ठीक है, बल्लभ राज और दुर्लभ राज, ठीक है। और ये बल्लभ राज का जो पुत्र हुआ दोस्तों, बल्लभ राज का पुत्र कौन था? याद रखेगा भीम प्रथम था। तब हम यहां पे हैं, क्योंकि ये बीच के जो चामुंड राज, बल्लभ राज और दुर्लभ राज हैं, इनके समय में कुछ खास हुआ नहीं, इसलिए मैंने इनके बारे में सवाल नहीं रखा। लेकिन जब आप फाउंडेशन बैच में आएंगे तब वहां तो हम विस्तार से चर्चा करेंगे, ठीक है, सीक्वेंस से चर्चा करेंगे। तो मैं इसलिए बता रहा हूं कि कई बच्चों के मन में आता है कि क्या मूल राज के बाद डायरेक्ट भीम प्रथम आ गए क्या? तो नहीं, मूल राज के बाद भीम प्रथम नहीं आए हैं, ठीक है। मूल राज के बाद देखिए, मूल राज के अगर हम टाइम पीरियड की बात करें तो दोस्तों 941 से नौ पंचानवे थे। और वहीं अगर हम बात करें उनके बारे में, भीम प्रथम के बारे में, तो 1022 से 1065 चले हैं। तो बताइए 1022 और पंचानवे के बीच में जो 22 और 7, 22 5 27 साल का जो गैप है, 27 साल में कौन थे? तो इन 27 सालों में चामुंडराज और बल्लभ राज और दुर्लभ राज ने दोस्तों अपना राजपाट किया है। उनके समय में कुछ खास चीजें हुई नहीं, इसलिए चर्चा नहीं कर रहे हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल दे रहा दोस्तों, दिलवाड़ा के प्रसिद्ध जैन मंदिर का निर्माण। दोस्तों अभी तो मैं रिसेंट में माउंट आबू गया था। ये दिलवाड़ा का जैन मंदिर कहां है? तो याद रखेगा माउंट आबू में स्थित है। कहां है? माउंट माउंट आबू में स्थित है। पुराना नाम इसका क्या था दोस्तों? इसे गुरु शिखर कहा जाता था, ठीक है, गुरु शिखर कहा जाता था। आपने अरावली पर्वत श्रृंखला के बारे में सुना होगा, ठीक है। अरावली पर्वत श्रृंखला का जो सबसे ऊंची चोटी है वो माउंट आबू या गुरु शिखर ही। अभी मैं रिसेंट में गया था दोस्तों कुछ दिनों पहले माउंट आबू की सैर पर, और दिलवाड़ा का जैन मंदिर देखा, बड़ा नाम सुना था। बाहर जब गया ना तो मैं सोचा यार कैसा है ये दिलवाड़ा का जैन मंदिर, ये कुछ खास तो लग नहीं रहा, इतिहास के पन्नों में मैंने बड़ा कुछ सुना इसके बारे में। लेकिन ज्यों ही मोबाइल जमा करके नंगे पांव मंदिर में घुसा तो बस खाली आंखें देखती रही कि अंदर क्या है। आप कल्पना नहीं कर सकते उसकी आकृति, उसकी बनावट, मतलब कल्पना से परे। भूल जाओ ताजमहल, भूल जाओ ताजमहल, कोई मतलब बात ही मत करो। उसका मतलब एक दीवार ताजमहल से कई लाख गुना ज्यादा सुंदर है। इतनी सुंदरता, इतनी सुंदरता, इतनी सुंदरता, मतलब कल्पना से परे। पूरा मंदिर सफेद संगमरमर का बना हुआ है। वो टॉप की ऊंचाई पर लगभग हम लोग 5000 फीट की फीट पर थे और गया। बाहर से आपको महसूस होगा कि यहाँ कुछ नहीं है, ठीक है, लेकिन ज्यों ही अंदर जाएंगे तो एक दो नहीं थक जाएंगे, इतने मंदिर है। जो महावीर स्वामी 24वें तीर्थंकर पढ़ते हैं तो जो बाकी के 23 तीर्थंकर थे वो सब लोग वहां आपको मिलेंगे, ठीक है। वहां महावीर स्वामी का उतना बड़ा वो नहीं है जितना और लोगों का है, ठीक है। जितनी बड़ी मूर्तियां और लोगों की हैं उतना महावीर स्वामी जी का नहीं है, ठीक है। तो याद रखेगा जो 24 तीर्थंकर थे, किसी को कम क्यों बताना, चौबीसों तीर्थंकर के बारे में दोस्तों वहां गजब गजब चीजें भी लिखी हुई हैं, मूर्तियां हैं और मंदिर की सुंदरता तो असीम अपरंपार। और वही सवाल आ गया कि दिलवाड़ा के प्रसिद्ध जैन मंदिर का निर्माण भाई कराया किसने? तो भीम प्रथम के सामंत थे बिमल। कौन थे? याद रखेगा, भीम प्रथम के सामंत, सामंत नाम क्या था दोस्तों? विमल देव ने, ठीक है। विमल ने, याद रखेगा, विमल ने क्या कराया था? इस दिलवाड़ा के जैन मंदिर का निर्माण कराया था, ये आप याद रखेंगे, ठीक है। इतिहास को इतिहास के तरीके से पढ़ेंगे तो मजा खूब आएगा। अभी आपने Study91 पर नितिन सर से हिंदी पढ़ा तो लोग, बहुत सारे बच्चे ऐसे जो जानते हैं कि मैं हिंदी का टीचर हूँ, ठीक है। जब आप इतिहास पढ़ेंगे तो आपको महसूस होगा नहीं यार नितिन सर तो इतिहास के भी टीचर है, ठीक है। तो ऐसे चलता रहता है, जहां आप घुस पढ़ाएंगे, जितना ज्यादा डीप में जाएंगे उतना ज्यादा अच्छा फील होगा आपको, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। लिख रहा मोढेरा का सूर्य मंदिर। सर रुकिए एक मिनट, हमने तो एक ही सूर्य मंदिर सुना था जो कि कोणार्क में था, ठीक है। वो कोणार्क वाला सूर्य मंदिर आप उड़ीसा की बात कर रहे हैं ना, मैं उसकी बात नहीं कर रहा। ये मोढेरा का सूर्य मंदिर, सर ये मोढेरा का सूर्य मंदिर है कहां पर? तो याद रखेगा गुजरात में। भाई सोलंकी राजवंश है कहां पर? सोलंकी राजवंश का इतिहास हम कहां पढ़ते हैं? गुजरात के लिए पढ़ते हैं। तो मोढेरा का सूर्य मंदिर दोस्तों किसने बनवाया था? अगर ये सवाल बने तो बताएगा दोस्तों, इसको भीम प्रथम ने बनाया था। किसने बनाया था? भीम प्रथम। सर क्या बात करते हैं, मोढेरा का सूर्य मंदिर भीम प्रथम ने बनाया था। ये वही भीम प्रथम जिन्होंने महमूद गजनवी को घुटने टेकवाए थे। हाँ भाई हाँ, मैं उन्हीं की बात कर रहा हूं, ठीक है। आप सोचिए, ये इतना शक्तिशाली शासक थे कि परमार वंशी शासक राजा भोज को भी हरा दिया था। परमार वंशीय शासक शासक राजा भोज को पराजित किया, राजा भोज को पराजित पराजित किया था, ठीक है। तो ये भी याद रखेगा, ठीक है। तो मतलब आप आप ताकत समझ सकते हैं कि कितनी ताकत होगी इनकी, ठीक है। लिख रहा कर्णावती नामक नगर बसाकर वहां कर्णेश्वर मंदिर, ध्यान दीजिएगा, एक तो कर्णावती नाम का नगर बसाया, दूसरा कर्णेश्वर मंदिर बनवाया, और तीसरा क्या लिखा दोस्तों, कर्ण झील भी बनवाया। तो दोस्तों ये व्यक्ति कौन था, याद रखेगा, ये व्यक्ति था कर्ण प्रथम। कौन था? कर्ण प्रथम, ठीक है। सर ये महाभारत वाला तो नहीं, नहीं महाभारत वाली की बात नहीं कर रहे हैं। चलिए, हमने शुरू में बताया कि पहला शासक मूलराज था, दूसरा शासक चामुंडराज था, तीसरा शासक विट्ठल राज था, चौथा शासक दुर्लभ राज था, पांचवां शासक कौन था, भीमराज था। ये भीमराज का ही दोस्तों, भीमराज मतलब भीम प्रथम, ये भीम प्रथम का क्या है दोस्तों, उत्तराधिकारी है, या भीम प्रथम का पुत्र आप कह सकते हैं, भीम प्रथम, भीम प्रथम का पुत्र है, याद रखेगा। नाम क्या है, कर्ण प्रथम, ठीक है। नाम क्या है दोस्तों, कर्ण प्रथम इसका नाम है, ठीक है, इन्हीं का पुत्र है, नाम है कर्ण प्रथम। और टाइम पीरियड दोस्तों इनका क्या है, तो देखिए पिताजी एक हजार चौसठ तक थे, तो एक हजार चौसठ ईस्वी से गद्दी पर बैठे और लगभग एक हजार बानवे ईस्वी तक, कब तक दोस्तों, एक हजार बानवे ईस्वी तक दोस्तों ये गद्दी पर बैठे रहे कर्ण प्रथम, ठीक है। बहुत ज्यादा कुछ हुआ नहीं क्योंकि पिताजी बहुत शक्तिशाली थे, तो इतना बना के गए थे कि किसी दूसरे राजा ने इनके ऊपर कोई हमला हमला नहीं किया, तो बड़ा शांति का जीवन चल रहा था। आगे देखते हैं, लिख रहा है सोलंकी वंश का प्रथम शक्तिशाली शासक किसे कहा जाता है? भैया ऐसा शक्तिशाली शासक जो भीम प्रथम से भी ज्यादा शक्तिशाली था, भाई इनका नाम क्या है, पीछे भी नाम बताया था, जयसिंह सिद्धराज। क्या नाम है दोस्तों, याद रखिएगा, इनका नाम है जयसिंह, जयसिंह सिद्धराज। जी हाँ दोस्तों, ये सबसे प्रतापी शासक हैं, ठीक है। और ये कौन है दोस्तों, तो याद रखिएगा कर्ण प्रथम के पुत्र हैं। कौन है? कर्ण प्रथम के पुत्र। तो जिनके दादा इतने ज्यादा पराक्रमी थे, जाहिर सी बात है व्यक्ति भी दोस्तों बहुत पराक्रमी होंगे, तो याद रखिएगा जयसिंह सिद्धराज। आइए जयसिंह सिद्धराज से कई सारे सवाल बनते हैं, जरा उन पर ध्यान दीजिएगा, ठीक है। सुनिएगा क्या लिख रहा है दोस्तों यहां पर सवाल लिख रहा है सवाल यहां पर कि जयसिंह सिद्धराज के दरबार में प्रसिद्ध जैन विद्वान कौन थे? तो दोस्तों थोड़ी देर पहले एक जैन विद्वान का नाम हम लोगों ने पढ़ा था, हेमचंद्र। क्या पढ़ा था? हेम, हेमचंद्र, ठीक है। हेमचंद्र ने दोस्तों एक रचना किया था कुमारपाल चरित। हेमचंद ने क्या रचना किया है? कुमारपाल चरित। अब बहुत सारे बच्चों के मन में आ रहा होगा, सर एक बात बताइए, ये रहते थे जयसिंह सिद्धराज के दरबार में और किताब लिख रहे हैं कुमारपाल के बारे में। हाँ तो आगे और आएंगे ना, कुमारपाल के बारे में भी चर्चा करेंगे हम लोग, ठीक है। तो याद रखिएगा, लिख रहा पाटन। पाटन भैया किससे कहा जाता है? तो पीछे मैंने आपको बताया था कि पाटन कहा जाता है अन्हिलवाड़ को। किसे कहते हैं? अन्हिलवाड़ को पाटन कहा जाता है। और अन्हिलवाड़ क्या थी दोस्तों? ये सोलंकी राजवंश की क्या थी? राजधानी थी, ठीक है, इसको आप याद रखेंगे। अगला क्या लिख रहा है? अन्हिलवाड़ में सहस्त्रलिंगम नामक कृत्रिम झील। यहाँ दोस्तों सहस्त्रलिंगम नामक कृत्रिम झील दोस्तों किसने बनवाया था? तो यह झील का निर्माण भी जयसिंह सिद्धराज ने ही कराया था। किसने कराया था? जयसिंह, जयसिंह सिद्ध, सिद्ध राज के द्वारा ही दोस्तों ये ध्यान दीजिएगा सहस्त्रलिंग नाम का एक कृत्रिम झील दोस्तों बनाया गया। कहां पर? अन्हिलवाड़ या पाटन में बनाया गया, याद रखिएगा। और इसी के द्वारा दोस्तों रुद्र महाकालेश्वर का, रुद्र महाकाल का मंदिर भी बनाया गया, ठीक है। रुद्र महाकाल मंदिर का दोस्तों निर्माण किसने कराया था? तो याद रखिएगा वो भी जयसिंह सिद्धराज ने कराया था। आगे पढ़िए, लिख रहा है सोलंकी वंश का कौन सा शासक जैन धर्म के अंतिम राजकीय प्रवर्तक के रूप में प्रसिद्ध हुआ है? तो याद रखिएगा वो कुमारपाल है। कौन है दोस्तों? वो कुमारपाल है। इसीलिए दोस्तों याद रखिएगा यहां जैन धर्म के जो आचार्य थे जिनका नाम था हेमचंद सूरी, इन्होंने किसके ऊपर किताब लिखा? तो लिखा कुमारपाल चरित। क्या लिखा? कुमारपाल चरित। और ये कुमारपाल चरित याद रखेगा जयसिंह सिद्धराज का क्या था? पुत्र था। ये अंतिम राजकीय प्रवर्तक कहा जाता है जैन धर्म का। जी हाँ दोस्तों, जैन धर्म का अंतिम राजकीय प्रवर्तक यानी जैन धर्म ने अंतिम अवस्था में अगर किसी राजा को मार्गदर्शन दिया है तो दोस्तों किसे दिया है? कुमारपाल को दिया। इसके बाद जैन धर्म के लोगों ने कभी किसी राजा को मार्गदर्शन नहीं दिया, ठीक है। लिख रहा सोलंकी वंश का अंतिम शासक था। जी हाँ दोस्तों बताइए, सोच समझ के जवाब दीजिएगा। पहला शासक तो मूल राज पढ़ लिए, अंतिम कौन था? तो याद रखिएगा अंतिम शासक है दोस्तों भीमदूती, ठीक है, अंतिम शासक भीमदूती। और ये भीमदूती के समय में दोस्तों याद रखिएगा महमूद मुहम्मद गौरी का आक्रमण हुआ था, मुहम्मद गौरी का आक्रमण हुआ था। तो एक चीज आपने पढ़ा कि भीम प्रथम ने किसे हराया था? भीम प्रथम ने महमूद गजनवी को हराया था और भीम द्वितीय ने मुहम्मद गौरी को हराया था। 1178 ईस्वी के आसपास दोस्तों गद्दी पर बैठते हैं, 1178 ईस्वी के आसपास गद्दी पर बैठते हैं और कब तक गद्दी पर रहते हैं? तो 1240 तक। जब तक दोस्तों गुलाम वंश वंश आया ना तब तक दोस्तों यहां भीम द्वितीय का ही राज चल रहा था, इसको भी याद रखेंगे, अंतिम शासक हैं। लिख रहा भीम द्वितीय के राज्य पर किसने आक्रमण किया था? तो याद रखेगा मुहम्मद गौरी ने किया था। किसने किया था? मुहम्मद गौरी ने किया था, ठीक है, मुहम्मद गौरी ने आक्रमण किया था, ठीक है। तो मोहम्मद गौरी को भी दोस्तों हरा हराया था। कब हराया था दोस्तों मोहम्मद गौरी को? तो मोहम्मद गौरी जब एंट्री किया था ना तो 1178 ईस्वी में दोस्तों इसकी लड़ाई हो चुकी थी। बाद में मोहम्मद गौरी जाकर लड़ाई करता है पृथ्वीराज चौहान तृतीय के साथ, जिसे हम तराइन के प्रथम और तराइन के द्वितीय युद्ध के नाम से जानते हैं। और ग्यारह सौ चौरानवे में चंदावर का युद्ध भी लड़ा जाता है, जो जयचंद के साथ लड़ा गया है मोहम्मद गौरी के द्वारा, ठीक है। लेकिन ये वाला दोस्तों अगर हम भीम द्वितीय की बात करें तो मोहम्मद गौरी ने ग्यारह सौ अठहत्तर ईस्वी में दोस्तों ये लड़ाई कर लिया था, इसको भी याद रखेगा, ठीक है। और एक चीज और याद रखेगा, बघेल वंश का या फिर इस, कह सकते हैं कि इसी में एक कर्ण द्वितीय नाम का एक राजा हुआ था, वो अलाउद्दीन से जाकर मुकाबला कर लिया था। तो बड़ा इंपॉर्टेंट, एक से एक राजा रहे हैं, देखे ताकि नहीं किससे भिड़ना, जाकर भिड़ गए लड़ गए, ठीक है। लिख रहा है ग्यारह सौ पंचानवे ईस्वी में भीम द्वितीय ने किसके साथ युद्ध किया? देखिए कौन सा सन लिख रहा है दोस्तों, ग्यारह सौ पंचानवे ईस्वी में भीम द्वितीय ने किसके साथ युद्ध किया? तो दोस्तों ये लड़ाई किया था कुतुबुद्दीन ऐबक के साथ। क्या बात करें सर, हम लोग तो यही सोचते थे, ठीक है, कुतुबुद्दीन ऐबक के साथ। दोस्तों हम लोग तो यही सोचते थे कि शायद कुतुबुद्दीन ऐबक जो है क्या कर दिया हो, ये तो गौरी के मरने के बाद आया होगा, लेकिन ऐसा नहीं। कुतुबुद्दीन ऐबक की बात करें, चाहे कुबाचा की बात करें, चाहे एलदौज की बात करें, चाहे कुतुबुद्दीन बख्तियार खिलजी की बात करें। सर एक बार फिर से रिपीट करिए, पैसा दिए रिपीट करने का? नहीं यार मजाक कर रहे हैं। सुनिए, मोहम्मद गौरी के बहुत सारे गुलाम थे, बहुत सारे गुलाम थे। उन गुलामों में चार गुलाम बड़े भयानक हैं। चार गुलाम का नाम आप याद रखिएगा क्योंकि मध्यकालीन इतिहास शुरू होने वाला है तो बेस बनाना जरूरी है, ठीक है। मोहम्मद गौरी के चार गुलाम थे। 1206 ईस्वी में जब मोहम्मद गौरी की मृत्यु हो जाती, पांचवें मर जाता है, खोखरो जनजाति ने छुरा भोंक कर मार दिया, ठीक है, खैर अलग बात है। तो याद रखेगा मोहम्मद गौरी की मृत्यु के बाद दोस्तों राजा कौन बनता है, बादशाह कौन बनता है, बनता है कुतुबुद्दीन ऐबक। लेकिन ये अपने आप को कोई बादशाह मानता नहीं था, ठीक है, भय रहता था इसको कि अगर मैं बादशाह बन जाऊंगा ना तो बाकी के जो गुलाम है गला काट के अलग कर देंगे, दिक्कत हो जाएगा, इसलिए कभी बादशाह बनने का सोचता नहीं था। और डर के मारे दिल्ली भी नहीं आता था, ये लाहौर रहता था, दिल्ली उल्ली नहीं आता था, ठीक है, सोचता था दिल्ली जाएंगे घेर के सब मार देंगे, लाहौर रहता था, ठीक है, ऐसी कहानी थी कुतुबुद्दीन ऐबक। और एक दूसरा गुलाम था कुतुबुद्दीन बख्तियार खिलजी। बोलो पढ़ाया हूं कि नहीं? जब मैं आपको बता रहा था नालंदा के बारे में, पाल वंश के बारे में, गुप्त वंश के बारे में, तो मैंने कई बार बताया कि नालंदा की स्थापना तो ठीक है, नालंदा का पतन कैसे हुआ, तो याद रखेगा मोहम्मद गौरी का गुलाम था, नाम था कुतुबुद्दीन बख्तियार खिलजी, उसने नालंदा में आग लगा दिया था। उस समय पाल वंश का शासक कौन था? लक्ष्मण सेन, उस बंगाल तक गया था, ठीक है, बंगाल को भी दोस्तों जीत लिया था। दो राजा और थे, दो गुलाम और थे, एक का नाम था कुबाचा, एक का नाम था अल्दौज। अल्दौज तो मारा जाता है बाद में। कुबाचा से कुतुबुद्दीन ऐबक ने अपनी बहन का विवाह कर दिया, बाद जीजा तो बना लिया लेकिन छोड़ा नहीं, लास्ट में जीजा को भी टपका दिया, लास्ट में जीजा को भी टपका दिया, ठीक है। तो इस तरह की चीजें रही हैं। कुतुबुद्दीन ऐबक याद रखेगा। भीम द्वितीय के साथ दोस्तों कुतुबुद्दीन ऐबक की जो लड़ाई हुई थी वो याद रखेगा ग्यारह सौ पंचानवे में हुआ था, और भीम द्वितीय ने इसे अजमेर खदेड़ दिया। कहां खदेड़ दिया? अजमेर तक खदेड़ के भगा दिया। भागो यहां से, हट। गुजरात से खदेड़ा ना, सीधा माउंट आबू डकाते सीधा अजमेर जाके रुके, ठीक है, भाग गए। कौन भाग गया? कुतुबुद्दीन ऐबक भाग गया। और कौन भाग गया? भीम द्वितीय से लड़ाई हो रही, कोई मामूली शासक नहीं है, तो इसको याद रखेगा। ये है गुजरात का सोलंकी वंश। कौन है? ये गुजरात का सोलंकी वंश है, ठीक है। और याद रखेगा Study91 पर अगर आपको पढ़ना अच्छा लगता है तो सोचो फ्री में इतनी चीजें मिलती हैं, तो जो हमारा पेड कंटेंट होगा, जो हमारी किताबें होंगी, उनका एक अलग ही लेवल है। आप महसूस करोगे जब, अब आजकल हम इतिहास पे भी काम कर रहे हैं, आप महसूस करेंगे दोस्तों जितनी भी किताबें आ रही हैं ना, ये अपने आप में एंटीक किताबें हैं। आप एक मौका तो दीजिए, जुड़िए Study91 के साथ, पढ़ने और पढ़ाने दोनों का मजा दोस्तों मिलेगा आपको। कैसे पढ़ाने का मजा कैसे? अरे यार एक बार पेड बैच ज्वाइन कर लिया ना, सीख जाओगे, पढ़ाना सीख जाओगे, डंके की चोट पे बता रहा हूं, ठीक है। ये हेल्पलाइन नंबर है, कॉल करके संपर्क कर सकते हैं। चलिए आगे आते हैं, सीधे अगला सवाल हम लोग देखते हैं, ठीक है। बहुत ध्यान से पढ़िए, अगला सवाल क्या दे रहा है। अब यहां से स्टार्ट करें दोस्तों गुहिल राजवंश। मैंने आपसे शुरुआत में पूछा कि कितने बच्चे ऐसे हैं जो गुहिल राजवंश के बारे में जानते हैं, तो लोगों ने कहा कि यार हम कभी सुने ही नहीं, हमने कभी सुना ही गुहिल राजवंश। जैसे मैंने कहा सिसोदिया वंश का हम सुने हैं सर, महाराणा प्रताप सिसोदिया वंश के थे, वो तो ठीक है, तो गुहिल कौन पड़ेगा?
गुहिल कौन पढ़ेगा? चलो कौन पढ़ेगा, मैं पढ़ाऊंगा आपको, ठीक है, सुनिएगा ध्यान से। राजस्थान में दोस्तों गुहिल राजवंश की स्थापना हुई थी। बात आता दोस्तों गुहिल राजवंश की स्थापना स्थापना किया किसने था, यह पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट, ठीक है। तो याद रखेगा इसका जो राजा था उस राजा का नाम ही था गुहिल, ठीक है। क्यों गुहिल नाम था? तो याद रखेगा इसका जन्म कहां हुआ था दोस्तों, गुफा में जन्म हुआ था, ठीक है। इसके पिताजी को पिताजी जो तुर्कों से लड़ाई करते समय जो है मारे गए, ठीक है, वीर गति को प्राप्त हो गए। माता ने अपने बच्चे को जन्म देकर के अपनी एक सखी को दे दिया कि ले जाओ इसको, ठीक है, इसकी शादी किसी बादशाह के यहां कर देना, किसी रानी से कर देना, कैसे भी करा करके, ठीक है। और खुद जाकर इसकी इनकी मां क्या हो गई, सती हो गई थी, ठीक है। ये शुरुआती कहानी है, फाउंडेशन बैच में आइए, सब चीजें बताऊंगा आपको, खुश खुश हो जाएंगे आप, ठीक है। तो लिख रहा दोस्तों गुहिल वंश की स्थापना किसने किया, तो एक गुहिल नाम का व्यक्ति है, इनके द्वारा दोस्तों किया गया। कब किया गया सर? तो याद रखिएगा पांच ईस्वी में किया गया। कब किया गया? पांच ईस्वी में दोस्तों गुहिल वंश की स्थापना किया गया। लिख रहा गुहिल वंश के बारे में जानकारी का प्राचीनतम अभिलेख क्या है? मुझे पता था, मुझे पता था आप पूछे, आप ये जरूर पूछना चाहोगे सर किताब में क्यों नहीं दिया गुहिल वंश, आप ही बड़े स्टैंडर्ड पढ़ाने में लगे क्या, किताब में तो नहीं दिया है? अरे न दिया हो, हम पढ़ा रहे हैं, सुनो ना। याद रखेगा सामोली अभिलेख है। कौन सा है दोस्तों? याद रखेगा सामोली, सामोली अभिलेख है। सामोली अभिलेख के द्वारा दोस्तों किसके बारे में पता चलता है? सबसे प्राचीनतम अभिलेख है जिसमें गुहिल वंश के बारे में दोस्तों जानकारी दिया गया है। यह अभिलेख कब का है दोस्तों? तो याद रखेगा 646 ईस्वी में अभिलेख आया था, 646 ईस्वी में आया था, याद रखेगा, ठीक है। और याद रखेगा जेवर एक जगह है दोस्तों, जेवर एक जगह है उदयपुर के पार, उदयपुर के पास दोस्तों जेवर पड़ता है। वहां दोस्तों जेवर, जेवर माता का मंदिर भी है या जवार माता का मंदिर भी है। और जेवर दोस्तों एक खनन, वहां पर खनन उद्योग के लिए भी दोस्तों जाना जाता है राजस्थान में, ठीक है। लिख रहा सामोली अभिलेख किस राजा से संबंधित है? ये दोस्तों किस राजा से इसका संबंध है? तो खास करके इसका संबंध है राजा शीलादित्य से। किससे संबंध है? राजा राजा शीलादित्य से दोस्तों इसका संबंध है। और ये दोस्तों गुहिल वंश का पांचवां राजा था, ठीक है, ये गुहिल वंश का पांचवां राजा था। याद रखिए जेवर को दोस्तों जावर भी कहा जाता है, ठीक है। तो जावर में दोस्तों जावर माता का मंदिर है, जावर माता का मंदिर, ठीक है, वो सब भी याद रखेगा। ये उदयपुर के पास में पड़ता है, ठीक है, जहां से अभिलेख मिला है सामोली अभिलेख, ठीक है, वो भी आप याद रखेंगे, उदयपुर के पास से ही है, ठीक है। आगे लिख रहा दोस्तों गुहिल वंश की रियासतें थी। आप कहेंगे सर ये कैसा सवाल आप बना रहे हैं, थोड़ा सा लीक से हटकर के सवाल दे रहा हूं। देखिए मुझे आपको बताना है सिसोदिया वंश के बारे में, लेकिन आप ऐसे ही सिसोदिया वंश के बारे में नहीं पढ़ सकते। क्यों? क्योंकि शुरुआती समय में सिसोदिया वंश था ही नहीं, तो आप पढ़ोगे कहां से भैया? शुरुआत में क्या था, ये गुहिल वंशी हुआ करता था, इसको याद रखेंगे। अब गुहिल वंश में जो सबसे पहला आ, आ, इसकी रियासत थी वो था दोस्तों मेवाड़ रियासत। कौन सा था? याद रखेगा पहला रियासत कौन सा है? पहला मेवाड़ रियासत है। दूसरा याद रखेगा, दूसरा एक दोस्तों प्रतापगढ़ रियासत भी इसमें रहा, ठीक है, याद रखेगा प्रतापगढ़ रियासत रहा। इसी तरह से एक तीसरा रियासत याद रखेगा डोंगरपुर, डोंगरपुर, डोंगर, डोंगरपुर रियासत, ये सब राजस्थान के हैं, ठीक है। चौथा लिखेगा दोस्तों बांसवाड़ा रियासत, कौन सा?
बांसवाड़ा रियासत। और पांचवें नंबर पर दोस्तों याद रखेगा भिंडवाड़ा, भिंडवाड़ा या छिंदवाड़ा, ठीक है, भिंडवाड़ा रियासत, ठीक है। तो याद रखेगा इस समय दोस्तों भिंडवाड़ा को एक नया भिंडवाड़ा या फिर भीलवाड़ा भी बोलते हैं, इसको भीलवाड़ा भी बोलते हैं। इस समय दोस्तों भीलवाड़ा को एक दूसरे नाम से जाना जाता था, उसे शाहपुरा भी कहा जाता था। क्या कहा जाता था? शाहपुरा, ठीक है। तो दोस्तों ये चार रियासतें थी, इसमें से जो मुख्य रियासत है, जो इंपॉर्टेंट है, जिसके बारे में आपको ध्यान देना चाहिए, वो मुख्य रियासत कौन सा है? वो मेवाड़ है। जी हाँ, मेवाड़ रियासत जो दोस्तों ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। लिख रहा मेवाड़ का प्राचीन नाम पता है क्या आपको? ठीक है, मेवाड़ का अब बच्चा बच्चा पढ़ा होगा मेवाड़ के बारे में, लेकिन मेवाड़ का प्राचीन नाम क्या था ये किसी को नहीं पता। याद रखेगा मेवाड़ का प्राचीन नाम था सीवी। मतलब अगर हम इधर रख दें, इधर हम रख दें मेवाड़, तो याद रखेगा यहां से पीछे जाएंगे तो मेवाड़ का इसके पहले नाम क्या था? सीवी। सीवी से पहले भी दोस्तों एक मेवाड़ का नाम था, तब उसे कहा जाता था प्राग्वाट। क्या कहा जाता था? प्राग ग आधा ग वाट, ठीक है, प्रागवाट। इसके भी पहले दोस्तों मेवाड़ को कहा जाता था मेदपाट। क्या कहा जाता था? मेद, मेदपाट, ठीक है। ये अलग-अलग समय में दोस्तों अलग-अलग नाम रहा है मेवाड़ का, लोग नहीं जानते, आप जानिए। Study91 पर आएंगे तो ऐसे रिसर्च करके नए-नए कंटेंट आपको दिए जाएंगे, ठीक है। आगे पढ़िए, लिख रहा सिसोदिया वंश के शासक किस क्षेत्र पर दोस्तों शासन करते थे? तो देखिए शुरुआत में जो मेवाड़ वंश, जो मेवाड़ की रियासत थी, गुहिल वंश की जो रियासत मेवाड़ में विकसित हुई, आगे चल के उसी को सिसोदिया वंश कहा गया। मैं तो कह रहा हूं अभी सिसोदिया मत बोलिए, अभी तो उसे आप गुहिल वंश ही कहिए। क्यों? क्योंकि दोस्तों सिसोदिया वंश अभी पैदा नहीं हुआ है। सिसोदिया वंश पैदा होगा 1303 के बाद। सर ये 1303 मतलब 1303 ईस्वी, 1303 ईस्वी के बाद पैदा होगा, अभी नहीं है, अभी सिसोदिया वंश नहीं है, ये बोलना गलत है। आप गुहिल वंश बोलो, इसको बोलना चाहिए दोस्तों कि मेवाड़, सॉरी, गुहिल वंश के शासक किस क्षेत्र पर शासन करते थे, तो याद रखेगा, या फिर उसी को कर सकते हैं क्योंकि गुहिल वाले तो हर जगह शासन करते थे, तो मेवाड़ भी बोल सकते, सॉरी ये सिसोदिया बोल सकते थे। सिसोदिया वाले दोस्तों मेवाड़ पर शासन करते थे, ठीक है, मेवाड़ पर शासन करते थे। और पहला राजा जो यहां पर मिलेगा उनका नाम है रावल बप्पा। क्या नाम है? रावल बप्पा। देखिए आगे सवाल भी मिलेगा, ठीक है। यहां पर देख लीजिए सिसोदिया वंश की राजधानी आपसे पूछ दिया है। पहले देखिए सिसोदिया वंश का संस्थापक दोस्तों किसे कहा जाता है? संस्थापक, तो याद रखेगा संस्थापक कहा जाता है दोस्तों रावल बप्पा को। किसे कहा जाता है? या बप्पा रावल कहिए या रावल बप्पा कहिए, इनको कहा जाता है। टाइम पीरियड क्या रहा दोस्तों? तो लगभग 728 ईस्वी से लेकर 753 ईस्वी तक का जो समय दोस्तों वो रावल बप्पा का टाइम है, इसको याद रखेगा, ठीक है। उस समय दोस्तों गुहिल वंश को ना गहलोत वंश भी कहा गया आगे चल के, और सिसोदिया वंश भी कहा गया, ठीक है, तो ये भी आप याद रखेगा। अब आपसे पूछा दोस्तों राजधानी कहां है, तो याद रखेगा इनकी राजधानी थी कहां थी? चित्तौड़। याद रखेगा राजधानी चित्तौड़ थी, जगह मेवाड़ था, ठीक है। देखिए मेवाड़ जगह का नाम है, मेवाड़ बहुत बड़ा है, ठीक है। मेवाड़ के अंदर दोस्तों चित्तौड़ आता और वो इनकी राजधानी हुआ करती थी, याद रखेंगे। दोस्तों एक चीज और याद रखेगा, ये ये कौन से वंश के कहे जाते हैं? तो ये लोग सूर्यवंशी कहे जाते हैं। क्या कहे जाते हैं? जैसे आपने पीछे अग्निवंशी कहा था ना, वैसे दोस्तों इन्हें सूर्यवंशी कहा जाता है, यह भी याद रखेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। लिख रहा बप्पा रावल का वास्तविक नाम क्या था, ठीक है। बप्पा रावल जो थे इनका वास्तविक नाम क्या था, ये कम लोग जानते हैं दोस्तों, याद रखेंगे। इनका वास्तविक नाम है काला भोज। क्या नाम है? काला भोज इनका वास्तविक नाम है। और एक चीज और याद रखिएगा दोस्तों, हारित, हारित ऋषि, हारित ऋषि के शिष्य थे, ठीक है। हारित ऋषि के शिष्य थे काला भोज, जिन्हें आगे चल के किस नाम से जाना गया? बप्पा रावल के नाम से जाना गया, यह भी याद रखेगा। इनकी पता है, इनकी एक राजधानी तो चित्तौड़ थी, एक दूसरी राजधानी दोस्तों थी, दूसरी राजधानी भी इन्होंने बना रखा था, ठीक है। दूसरी राजधानी थी आहाड़। क्या थी? आहाड़ दूसरी राजधानी थी, ठीक है। और बप्पा रावल के द्वारा दोस्तों एक वराह मंदिर का भी निर्माण कराया गया था, तो भी आप याद रख सकते हैं, आगे आएगा, ठीक है। मुख्य राजधानी की बात करेंगे तो मुख्य राजधानी तो अच्छा, इनकी दो तीन बप्पा रावल के समय देखिए राजधानी थोड़ी सी बदली। कुछ समय के लिए दोस्तों नागदा को राजधानी बनाया गया था। नागदा दोस्तों ये उदयपुर के पास में है, और कुछ समय के लिए आहाड़ को राजधानी बनाया गया था। तो ये बप्पा रावल के टाइम में हुआ। उसके पहले दोस्तों चित्तौड़ राजधानी हुआ करती थी। लिख रहा एक लिंगी शिव मंदिर, एक लिंगी शिव मंदिर और वराह मंदिर, वराह मंदिर, ये दोनों याद रखेगा दोस्तों। इन सब का निर्माण किसने कराया? तो याद रखेगा बप्पा रावल के द्वारा ही दोस्तों इन मंदिरों का निर्माण कराया गया। चाहे वराह मंदिर पूछे, चाहे एक लिंगी शिव मंदिर पूछे, इसको याद रखेगा। कहां पर? नागदा में दोस्तों कराया गया, ये याद रखेंगे। एक सवाल और जो मुझे लगता है कि परीक्षा में आ सकता है, जरा सुनिएगा। पूछे कभी सवाल की बताइए किसे हिंद, किसने उपाधि धारण किया था, हिंदू सूरज किसे कहा जाता था? क्या पूछे कि बताइए किसे हिंदू सूरज कहा जाता था, तो क्या बताएंगे? हिंदू सूरज कहा जाने वाला शासक कौन था? याद रखिए जिसने सिसोदिया वंश की नींव डाला है, ठीक है, गुहिल वंश की मेवाड़ शाखा पर जिसने सिसोदिया वंश को चलाया है, उसी बप्पा रावल को हिंदू सूरज कहा जाता था। उन्हीं को राजगुरु कहा जाता था, ठीक है। क्या कहा जाता था? इन्हीं को राजगुरु भी कहा जाता था। क्या कहा जाता था? राजगुरु। सर हमने तो एक ही राजगुरु को सुना था जो भगत सिंह के साथ फांसी के फंदे पर हंसते हंसते झूल गए थे। नहीं भैया, आप इनको भी याद रखिएगा। इसी तरह से एक नाम और है, चक्कवई भी इन्हें कहा जाता था। क्या कहते थे? चक्क चक्कवई, चक्कवई भी दोस्तों इन्हें कहते थे, तो ये भी याद रखेंगे। बप्पा रावल की बात कर रहे हैं। सर कहां से आपने इतिहास को कहां छोड़ दिया? कहां छोड़ नहीं दिया, इस क्लास में रुको, रुके रहो, कहां के इतिहास को कहां जोड़ दूंगा ना, आप <laughs> याद करोगे मुझे, ठीक है। इस क्लास के बाद याद करोगे कि कहां का इतिहास ला करके मैं कहां जोड़ने वाला हूं। बस पांच मिनट का समय दो, पांच मिनट, ठीक है। सुनो, लिख रहा गुहिल वंश का कौन सा शासक, ध्यान से पढ़ना, गुहिल वंश का कौन सा शासक अरब सेना को हराते हुए गजनी चला गया? हे सर, ये कौने राजा के बारे में आप बता रहे हैं, ठीक है। गज, ये तो सुना था इतिहास में कि गजनी वाले भारत आते थे, इतना कोई मार दिया है कि गजनी चला गया मारते मारते। हाँ, ये सही इतिहास है। अरे मैं इसीलिए तो कह रहा हूं कि आपका इतिहास आपसे छुपाया गया है। आप आइए फाउंडेशन बैच में, वहां इतिहास पे हम चर्चा करेंगे, ठीक है। ये तो फ्री वाली क्लास में इतना मजा मिल रहा है, ठीक है। सुनिए ध्यान से, कह रहा है कि गुहिल वंश का कौन सा शासक अरब सेना को हराते हुए गजनी तक चला गया? तो याद रखेगा वही बप्पा रावल थे भैया, बप्पा रावल। और वहां गए तो किया क्या पता उन्होंने, गजनी पहुंच गए तो क्या किया पता है? गजनी में अपने भांजे को राजा बना दिया इन्होंने। गजनी में अपने भांजे को, भांजे को क्या बना दिया? राजा बना दिया। क्या बात, क्या बात, क्या बात, क्या बात है, मजा आ गया सर, बताया तो आपने कुछ ऐसा जो हमें मिलता नहीं है, ठीक है। तो याद रखिएगा दोस्तों, ये भी शानदार है। अच्छा एक चीज और आ रहा होगा सर, गजनी का राजा उस समय कौन था? ठीक है, तो याद रखिएगा उस समय गजनी का राजा था सलीम, ठीक है, सलीम का राजा था, वही हारता है। और याद रखिएगा बप्पा रावल ने अपने भांजे को राजा बना दिया, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। करा इतिहासकार सीवी वैद्य, बहुत बड़े इतिहासकार हैं सीवी वैद्य ने रावल बप्पा की तुलना दोस्तों किससे की है ये बताइए। तो याद रखिएगा इनका तुलना किया गया है चार्ल्स मार्टेल से। किससे किया गया है? चार्ल्स मार्टेल। क्या नाम है दोस्तों? मार्टेल। सर ये कौन सा नाम बता रहे हैं आप, इतिहास पढ़ाते पढ़ाते ना पता नहीं कहां लेके चले जाते हैं। याद रखिएगा एक फ्रांसीसी व्यक्ति था चार्ल्स मार्टेल। क्यों क्यों कहा गया यह समझिए। बप्पा रावल ने तुर्कों को भारत आने से रोका। एक तरह से क्या मैं ये लाइन बोलूं तो सही है क्या कि तुर्कों से भारत को किसने खदेड़ा? खदेड़ा बोलो उसके लिए। अरे 10-20 किलोमीटर थोड़ा खदेड़ा है, खदेड़ते खदेड़ते कहां चले गए? गजनी चले गए और वहां के राजा को हरा करके अपने भांजे को राजा बना दिया। सर एक बात बताइए, ये निकले होंगे जब यहां से राजस्थान से, भाई राजस्थान शाखा मेवाड़ से, सर मेवाड़ से गजनी तो बड़ा दूर है, सर पाकिस्तान होते हुए गए होंगे तो सर रात वात में कहीं ना कहीं तो बड़ी सेना लेके विश्राम भी किए होंगे। हाँ किए थे ना, जहां इनका शिविर लगा था सेना का, जहां रात भर विश्राम किए अगला अगले दिन निकलने के लिए, उस जगह का नाम है रावलपिंडी, वो भी इन्हीं के नाम से पड़ा। सर पाकिस्तान वाला रावलपिंडी, हाँ भैया उसी की बात कर रहे हैं, ठीक है। ये पाकिस्तान वाला जो रावलपिंडी था वहीं पर विश्राम किए थे रावल बप्पा साहब, तभी तो उसको रावलपिंडी कहा जाता है। क्या सर बताइए, ये तो इतिहास रहा, पता नहीं हम कौन सी किताब लेके पढ़ते हैं, हमको समझ में नहीं आता, ठीक है, आएगा समझ में, मन से पढ़ते चलो। देखिए Study91 की क्लास में जो खास करके मेरी क्लास होगी ना, उसमें एक चीज आपको मिलेगा, मैं कम समय में ज्यादा से ज्यादा परीक्षा उपयोगी चीजों को बताता हूं। मैं चाहूं ना तो इसमें मतलब एक लाइन में लंबी चौड़ी कहानी सुना करके मन बहला सकता हूं और उस पर मिलियंस व्यूज आ जाएंगे, लेकिन वो मेरे अंदर नहीं है। मैं सोचता हूं कि आपके कम से कम समय का उपभोग किया जाए और उसके बदले में आपको ज्यादा से ज्यादा ज्ञान दे दिया जाए, ठीक है। आप सोचो ना, आज की क्लास में सोलंकी वंश के बारे में भी आपको पर्याप्त चीजें पता चल गई और गुहिल वंश के बारे में पता, पर्याप्त चीजें पता चल गई। आधे घंटे की क्लास में इससे ज्यादा कोई क्या बताएगा। आपने जहां 10 20 50 हजार रुपए देकर कोचिंग किया होगा ना, वहां भी चीजें आपको नहीं मिली, यहां तो फ्री की क्लास में चीजें डिलीवर्ड की जा रही हैं, तब आप इसका मतलब समझो, ठीक है, ध्यान से पढ़ो। आगे लिख रहा दोस्तों। अच्छा तो दोस्तों हुआ क्या था कि जिस तरह से बप्पा रावल ने भारत आने से रोका था, उसी तरह से याद रखेगा यूरोप से, यूरोप से तुर्कों को खदेड़ने का काम किसने किया? तुर्कों को तुर्कों को खदेड़ा। किसने खदेड़ा था भैया? तो याद रखिएगा जो फ्रांसीसी व्यक्ति था चार्ल्स मार्टेल, इन्होंने खदेड़ा था। इसीलिए यहां सीवी वैद्य ने कहा कि बप्पा रावल की तुलना किससे कर दिया? चार्ल्स मार्टेल से कर दिया। ठीक है, ये हो गया डिफिकल्ट सवाल है कि नहीं, मजेदार सवाल। ठीक है, लिख रहा कौन सा अभिलेख रावल बप्पा के समय कर व्यवस्था का वर्णन करता है। देखिए रावल बप्पा के पास एक बहुत बड़ी सेना हो गई थी, ऐसे ही आदमी जो है जा, नहीं जाके लड़ जाता किसी से। ठीक है, ऐसे कौन लड़ जाएगा आप बताओ ना, कौन चला जाएगा गजनी अपनी सेना लेकर के? ठीक है, अरे लोग होंगे, बड़ी सेना होगी तभी तो गजनी पर अधिकार किया होगा। तो इतनी बड़ी सेना के लिए पूरी व्यवस्था देखना ये थोड़ा सा डिफिकल्ट नहीं है कि भाई उनको बैठा के खाना पीना राशन पानी सब व्यवस्थित करना। तो एक एक बढ़िया टैक्स सिस्टम था दोस्तों। इसके बारे में उल्लेख कहाँ है दोस्तों? तो याद रखेगा एक प्रशस्ति जिसका नाम है सारणेश्वर प्रशस्ति। क्या नाम है? सारणेश्वर प्रशस्ति। जी हाँ दोस्तों, सारणेश्वर प्रशस्ति नाम है। उसी में बप्पा रावल के समय में कर व्यवस्था का वर्णन किया गया है। और यह प्रशस्ति कब से कब आ, कब की है दोस्तों? तो लगभग नौ सौ तिरपन ईस्वी में दोस्तों ये प्रशस्ति आई थी। ठीक है, ये तब के बारे में बता रही है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखते हैं। लिख रहा मेवाड़ के शासक रावल जैत्र सिंह, क्या नाम है दोस्तों? मेवाड़ के शासक रावल जैत्र सिंह और इल्तुतमिश के मध्य दोस्तों कौन सा युद्ध हुआ था? हे सर रुकिए, आप पूरा दिमाग हमारा नहीं सही हो रहा है। ठीक है, क्या हो गया, क्या हो गया? सुनो ना जो सुना रहा हूं ध्यान से, घबराओ मत। मैंने आपको क्या सिखाया? मैंने आपको सिखाया कि एक वंश था गुहिल वंश, उस वंश में बहुत सारे राजा हुए, उसी वंश में की स्थापना जो है कई सारे क्रमों में हुआ, जिसमें एक मेवाड़ भी था। तो मेवाड़ रियासत जो था उसे सिसोदिया वंश कहा गया। बप्पा रावल वहां देखभाल कर रहे थे। ठीक है, सबसे प्रसिद्ध, सबसे मजबूत, सबसे शक्तिशाली शासक आप कह सकते हैं। ठीक है, और उसी वंश के एक और रावल हैं रावल जैत्र सिंह। बीच में और भी कई सारे लोग हुए लेकिन उनसे संबंधित कोई सवाल नहीं बन रहा था तो मैंने नहीं बताया आपको। तो याद रखिएगा रावल जैत्र सिंह और इल्तुतमिश। सर इल्तुतमिश तो वही है जिसे गुलामों का गुलाम कहा जाता है। क्या कहा जाता है इल्तुतमिश को? क्या कहा जाता है? गुलामों का गुलाम कहा जाता है, गुलामों का गुलाम। ठीक है, तो याद रखिएगा गुलामों का गुलाम का मतलब क्या है? मोहम्मद गौरी का गुलाम था कुतुबुद्दीन ऐबक, और कुतुबुद्दीन ऐबक का गुलाम कौन था? इल्तुतमिश था। याद रखिएगा 1210 से लेकर 1236 तक दोस्तों इल्तुतमिश का शासन रहा। 1210 से लेकर 1236 ईस्वी तक दोस्तों दिल्ली सल्तनत पर याद रखिएगा इल्तुतमिश का शासन था। इसी को गुलाम वंश का वास्तविक संस्थापक कहा जाता है। वैसे गुलाम वंश की स्थापना कुतुबुद्दीन ऐबक ने किया है, लेकिन वास्तविक संस्थापक किसे कहा जाता है? तो इल्तुतमिश को कहा जाता है। और यह लड़ाई करने पहुंच गया किससे? रावल जैत्र के साथ, जैत्र सिंह के साथ। याद रखेगा कौन सा युद्ध लड़ा गया? याद रखेगा भूताला का युद्ध लड़ा गया। कब लड़ा गया दोस्तों? तो 1227 में लड़ा गया। कब लड़ा गया? 1227 ईस्वी में भूताला का युद्ध लड़ा गया। कौन सा युद्ध? भूताला का भूताला का युद्ध सर आज तक जीवन में किसी किताब में नहीं देखा, ठीक है। देखो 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 जो पढ़ा रहा हूं देखो, लेकिन आप भूताला युद्ध की जानकारी प्राप्त होती है। बहुत सारे बच्चों के मन में होगा ये इस अपने मन से नितिन सर बता रहे हैं, ठीक है, आज ज्यादा बह गए हैं भावनाओं में, ये अपने मन से बता रहे हैं, ठीक है। चलो भूताला युद्ध की जानकारी मैं अपने अपने मन से दे दिया, लेकिन अगर इसका कोई अभिलेखी साक्ष्य है या कोई पुस्तक है तब तो नहीं झूठ मानोगे ना। याद रखेगा जयसिंह सूरी की पुस्तक है दोस्तों। किसकी पुस्तक है? जयसिंह, जय सिंह सूरी। जी हाँ दोस्तों, जय सिंह सूरी की एक रचना है जिसमें वर्णन किया गया दोस्तों। उस रचना का नाम है हमीर मद मर्दन। क्या नाम है? हमीर, हमीर मद मर्दन, ठीक है, हमीर मद मर्दन, ठीक है, मद मर्दन ये नाम है। और एक चीज और बताओ दोस्तों, हमीर किसे कहा गया है? हमीर किसे कहा गया? तो हमीर कहा गया इल्तुतमिश को। किसे कहा गया है? इल्तुत, इल्तुतमिश को दोस्तों क्या कहा गया? हमीर कहा गया, यह भी याद रखेगा, ठीक है। तो उस किताब में इस भूताला के युद्ध के बारे में बताया गया। अब तो नहीं झूठ है ना, अब नितिन सर अपने से नहीं बता रहे हैं। क्यों अपने से बताऊंगा भाई, हमारा इतिहास है, इतिहास के साथ छेड़छाड़ हम कह रहे हैं कि इतिहास को जानो, आप कह रहे हैं हम इतिहास छेड़ रहे हैं, नहीं ऐसा नहीं है, समझो। लिख रहा मेवाड़ का अंतिम राजा जिसने रावल की उपाधि धारण किया था, जिसने रावल की उपाधि धारण किया था, उस अंतिम राजा का नाम बताइए। उनका नाम था रावल राणा, रावल राणा रतन सिंह, राणा रतन सिंह। जी हाँ दोस्तों, रावल राणा रतन सिंह, याद रखिएगा 1302 से लेकर के 1303 तक दोस्तों ये गद्दी पर रहे, ठीक है। और एक चीज बता दूंगा सर, एक राणा रतन सिंह थे ना, ठीक है, हम कहीं पढ़े हैं लेकिन याद नहीं आ रहा है हमको, नहीं आपको नहीं याद आ रहा है। आपने एक पिक्चर देखा होगा रानी पद्मावती। हाँ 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 सर रुकिए एक, एक मिनट रुकिए नितिन सर, हम बताते हैं। रानी पद्मावती के पति का नाम था राणा रतन सिंह। रानी पद्मावती अपने जमाने की सबसे खूबसूरत महिला थी, सबसे सुंदर रानी में उनका जिक्र होता था। यही कारण था कि अलाउद्दीन खिलजी ने उन्हें देखना चाहा और अलाउद्दीन खिलजी कहां आ गया, मेवाड़ पर हमला कर दिया और राणा रतन सिंह के साथ दोस्तों उसकी लड़ाई हुई, ठीक है। याद रखेगा यही कहानी थी ना, यही कहानी थी ना जिसमें सती हो जाती है पद्मावती। तो याद रखेगा ये वही राणा रतन सिंह है भैया, ये वही राणा रतन सिंह है। मतलब राणा रतन सिंह तक का इतिहास जो है उस ये अब देखिए अभी अभी तक ये मेवाड़ का गुहिल वंश है, अभी भी इसको सिसोदिया वंश नहीं कहते हैं। अभी तक क्या है, मेवाड़ मेवाड़ का गुहिल वंश है। अब इसके बाद जब रावल टाइटल हटेगा और राणा रतन सिंह के बाद के जो और शासक आएंगे, अब उनको सिसोदिया वंश के नाम से जाना जाएगा। अभी उनको सिसोदिया वंश नहीं कहा जाता था, अब उन्हें सिसोदिया वंश कहा जाएगा, तो याद रखेगा, ठीक है। अच्छा, आपको याद हो ना हो, मैंने आपसे कहा था कि मैं कहां की कहानी कहां जोड़ दूंगा। रानी पद्मावती, मैंने आपसे कहा था ना कि मैं कहां की कहानी कहां जोड़ दूंगा, आपको पता भी नहीं चलेगा। आप मानते हो कि नहीं कि वो कहानी लाके जोड़ दिया और ऐसे मोड़ पे लाके समाप्त किया कहानी को कि क्या बात है, क्या बात, जबरदस्त, ठीक है। तो भैया देखो, इतिहास को जितने अच्छे से पढ़ोगे ना उतना मजा आएगा। और मैं आपको खाली इतना कहना चाहूंगा, Study91 में भरोसा करिए और आइए फाउंडेशन बैच ज्वाइन करिए, ठीक है। फाउंडेशन बैच इसलिए ज्वाइन करिए कि दस एग्जाम की तैयारी करते हैं तो दस बार कोचिंग मत करिए, हर विषय को एक बार पढ़िए और ऐसा पढ़िए कि फिर एग्जाम कोई भी हो प्रश्न नहीं रुकना चाहिए, ठीक है। एक एक प्रश्न हल होना चाहिए, आपकी तैयारी इतनी गजब के लेवल पे होनी चाहिए। और आप जुड़े रहेंगे Study91 के साथ तो ऑटोमेटिक चीजें बेहतरीन ढंग से आपको याद हो जाएंगी। घबराइए मत, बस साथ में जुड़े रहिए और पढ़ते रहिए। कैसा लगा वीडियो एक बार जरूर बताइए। देखिए, अगर मैं, अगर आपको लगे कि नितिन सर मेहनत कर रहे हैं, ठीक है, और मेहनत का प्रतिफल आप लाइक करके, वीडियो को शेयर करके, कमेंट करके करोगे तो मुझे अच्छा लगेगा और मैं और रिसर्च करूंगा। मैं बार-बार आपसे कहता हूं कि आप मुझे सहयोग करिए ना, मैं ऐसे ऐसे कंटेंट ला के दूंगा, आप मतलब मस्त हो जाओगे। यहां कोई पैसा तो नहीं लग रहा आपका ना, मुफ्त में जा रहा है। तो आप आराम से पढ़ो, लेकिन पूरी सीरीज को पढ़ो, बीच बीच से मत पढ़ो, ठीक है। अगर आप आज पहली बार इस वीडियो को देख रहे हैं तो मैं कहूंगा कि आप पूरे सीरीज को देखें शुरू से लेकर। अगर आप कंपटीशन एग्जाम की तैयारी करते हैं तो शुरू से देखें। ये सीरीज मैंने इसीलिए स्टार्ट किया कि बेसिक से लेकर के एडवांस लेवल तक की तैयारी आपकी यहीं से कंप्लीट हो जाए। बाकी फाउंडेशन बैच तो वो अलग ही लेवल की कहानी है, ठीक है। तो याद रखिएगा, यूट्यूब पर बहुत सारे ऐसे विषय हैं जो पूरी तरह से पढ़ा दिए गए हैं Study91 प्लेटफॉर्म पर, उन्हें आप देख सकते हैं हमारे वेबसाइट पर, एप्लीकेशन पर, हमारे यूट्यूब चैनल पर। और इस हैंड रिटन नोट्स को आप हमारे वेबसाइट एप्लीकेशन से परचेज कर सकते हैं। दोस्तों, अब हम लोगों की किताब भी आती है, इन किताब को आप मार्केट से भी ले सकते हैं, हमारे वेबसाइट से भी ले सकते हैं, ऐप से भी ले सकते हैं। आपको कैश ऑन डिलीवरी चाहिए तो आप फ्लिपकार्ट चले जाओ, अमेजन चले जाओ, ठीक है। हर जगह दोस्तों इस किताब को लिस्ट किया गया, आप वहां से भी जाकर किताबों को देख सकते हैं। Study91 की किताबें ढूंढ लीजिए, आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं दोस्तों अगले लेक्चर में। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका। जय हिंद, जय Bharat, thank you, thank you so much.